हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम फिर UPPCL TG2 में कंप्यूटर के एमएस वर्ड से एक धमाकेदार वीडियो के साथ फिर से आपके सामने हाजिर हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज हम आपके लिए क्या-क्या लेकर के आए हैं और किस तरह के क्वेश्चंस, किस तरह से क्या चीज़ें आपको आज हम बताने वाले हैं। Are you ready? Are you ready? Yes, why not? Are you ready? Yes. चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारे पास UPPCL TG2 में जो पूछे जाने वाला माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से क्वेश्चन है वो कौन सा है। चलिए देखते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या आ रहा है। जब आप वर्ड में पहली दस्तावेज फाइल बनाते हैं तो डिफॉल्ट फाइल का नाम क्या होगा। मैं पहले तो आप लोगों को रोकूंगा और पूछूंगा आपसे। देखिए सर, आप सबसे पहले क्या किया करिए, बहुत ही इत्मीनान से क्वेश्चन को अंडरस्टैंड कीजिए, क्योंकि देखिए माइनस मार्किंग है। अगर आप क्वेश्चन को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, मैं तो चाहता हूं आप सारे के सारे पचासों के पचासों क्वेश्चन करके आए, लेकिन पचासों के पचासों क्वेश्चन आपको आने चाहिए। जब आपको आएंगे तो आप करके आए, ठीक है। नहीं तो पता चला आप सारे के सारे करके आएंगे तो जाहिर सी बात है माइनस मार्किंग है तो फिर गलत हो सकता है। तो बहरहाल आप क्वेश्चन देख रहे हैं, इसको हम एक एक करके बहुत ही कायदे से इसको समझने की कोशिश करेंगे। इस तरह से जब आप वर्ड में पहली दस्तावेज फाइल बनाते हैं तो डिफॉल्ट फाइल का नाम क्या होगा। यानी अगर आपने सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल को खोल करके रखा हुआ है और उसमें आप कोई भी काम कर रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं उस फाइल को सेव करना, ठीक है, या सेव नहीं करना चाहते हैं, सबसे पहले जब आप उस दस्तावेज यानी उस फाइल को तैयार कर रहे हैं तो उस समय आपको बताना है कि कौन सा फाइल का नाम क्या होता है। पेज वन होता है उस समय फाइल का नाम, डॉक्यूमेंट वन होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वन होता है, या वर्ड वन के नाम से फाइल होती है, जो अगर आप सेव करना चाहते हैं या अभी आपने सेव नहीं किया, वो फाइल का नाम ही आपको दिखा रहा हो कि क्या है, आपको दिखा रहा हो वो क्या है। अब आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। जिन स्टूडेंट्स या जो भी छात्र यहां पर पढ़ रहा है, अगर उसको आता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे कभी काम किया है, अगर उसने देखा है तो वो तो बता सकता है बड़ी आसानी से, पढ़ा है तो भी बता सकता है, लेकिन अभी उसने स्टार्ट किया है तो वो कैसे बता पाएगा। बहरहाल आप कहीं से भी हो, आपने नहीं पढ़ा, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपको सारा का सारा आंसर बहुत ही, क्योंकि हम भी प्रैक्टिकली करके देख रहे हैं। चलिए मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरफ लेकर के चलता हूं और इस क्वेश्चन का आंसर वहीं से हम लोग ढूंढते हैं। चलिए सबसे पहले ये हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की विंडो खुली हुई है। आप एक चीज यहाँ पर देखिएगा, जब आप फाइल को देख रहे हैं, ठीक है, फाइल कोई भी हो, एक्स वाई जेड कुछ भी फाइल हो, जब भी आप यहाँ पे फाइल देखेंगे तो आपके ऊपर सबसे ऊपर जो फाइल का नाम आप देख रहे होंगे, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन भी आपसे यही पूछा गया है, आंसर आपको मिल चुका है, मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, आंसर आप देख सकते हैं। दिख रहा है, क्या दिख रहा है? फाइल का नाम डॉक्यूमेंट वन है। पहली बार पूछा है, अगर मैं इसको दूसरी बार कर दूं, मैं एक फाइल और खोल दूं, तो ये दूसरी बार फाइल का नाम कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो आंसर आपको मिल चुका है। आंसर क्या है, फाइल का नाम क्या होगा, आपने देखा डॉक्यूमेंट वन। समझ में आई बात? देखो बहुत प्यार से समझो यार, ठीक है, आपको पास आउट होना है, पास करना है बहुत कायदे से। तो देखिए जब भी आप वर्ड की फाइल खोलेंगे तो ना तो पेज वन दिखाई देगा, पेज वन दिखाई देगा, कहां पे दिखाई देगा वो भी मैं बता देता हूं आपको, स्टेटस बार पे दिखाई देगा। कहां पे? स्टेटस बार पे। जब क्वेश्चन पूछे पेज नंबर कहां दिखाई देते हैं तो बता देना स्टेटस बार पे शो करते हैं। कहां पर? स्टेटस बार पे आपके शो करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वन तो नहीं कहीं दिखाई देगा, वर्ड वन भी आपको कहीं नहीं दिखाई देगा। पेज वन जहां दिखाई देगा वो मैंने बताया, बट जब आप वर्ड में पहली दस्तावेज फाइल बनाते हैं तो डिफॉल्ट फाइल का नाम क्या होता है? आप पेज वन, पेज टू, पेज थ्री करोगे तो वो तो पेज, लेकिन इसने कहा पूरी फाइल का नाम क्या होगा, तो आपका आंसर हो गया बी, यानी डॉक्यूमेंट वन। थोड़ा समय लग रहा है, ठीक है, स्किप मत करिए, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में आपका आंसर क्या हो गया, डॉक्यूमेंट वन। अच्छा, एक क्वेश्चन इससे और पूछ सकता है, ये डॉक्यूमेंट वन कहाँ पे होता है, तो आप बताइएगा टाइटल बार पे होता है। कहाँ पे होता है? टाइटल बार पे। यानी फाइल का नाम जो है वो कहाँ आपको दिखाई देता है? टाइटल बार पर दिखाई देता है। उस बार को क्या बोलते हैं? Title bar. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए लिखा हुआ, एक फीचर जो सामान्य स्पेलिंग त्रुटियों को स्वचालित रूप से सुधारती है क्या कहलाती है? मतलब अपने आप सुधारती है। ऑटो फिट कहते हैं उसे, ऑटो फॉर्मेट कहते हैं उसे, ऑटो करेक्ट कहते हैं, या इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है। चलिए आप जल्दबाजी में आंसर मत दीजिए, मैं आपको बता रहा हूं, मैं रिलैक्स होकर के बता रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आप भी रिलैक्स होकर के बताइए। आप इसको जिस भी फॉर्मेट में देखना चाहें आप देख सकते हैं। मैं ये नहीं कहता हूं कि 144 में मत देखिए, आपको दिखाई भी देगा, आपको समझ में भी आएगा, 144 में भी समझ में आएगा, वॉइस आपको समझ में आएगी, आप जैसे जितना डेटा बचा, लेकिन पूरी वीडियो को देखें और एक एक क्वेश्चन को नोट करें, क्योंकि यही क्वेश्चन आते हैं अभी मैं समझा रहा हूं तो आपको आता है, जब मैं नहीं समझाऊंगा ना, जब एग्जामिनेशन हॉल में बैठ करके आप एग्जाम लिख रहे होगे तो आपको नहीं आएगा, क्योंकि हो सकता हो कि क्वेश्चन कुछ घुमा करके और यही क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा हो। अंडरस्टैंड? तो अंडरस्टैंडिंग करना है आपको, ठीक है। तो एक फीचर जो सामान्य स्पेलिंग त्रुटियों को स्वचालित रूप से सुधारती है क्या कहलाती है? ऑटो फिट कहलाती है, ऑटो फॉर्मेट कहलाती है, ऑटो करेक्ट कहलाती है, या इनमें से कुछ नहीं कहलाती है। चलिए इसका आंसर भी हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन पर ही चल के देखते हैं। ये हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है। अब मैं आपको बताता हूं यहां पर सबसे पहला जो ऑप्शन यहां पे दिया गया था ऑटो फिट। आप अंदाजा लगाइएगा, मैं ऑटो फिट के बारे में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। ऑटो फिट का भी क्वेश्चन आएगा तो आप आंसर दे सकते हो किसे कहते हैं और कहां पे ये अप्लाई होता है ऑटो फिट, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं इंसर्ट में जाता हूं, आप भी ध्यान दीजिएगा, इंसर्ट में जाता हूं, यहां पे टेबल एक जनरेट कर लेता हूं, एक एक कॉलम, दो कॉलम जो भी है। यहां से मैंने तीन कॉलम लेकर के और तीन रो ले लिया, मैंने ड्रॉ कर लिया। अगर आपने पढ़ा है तो आपको समझ में आ जाएगा, नहीं पढ़ा है तो भी आपको समझ में आएगा। टेबल तो आप देख ही रहे हो, मैं तो बता भी रहा हूं आपको। यहां पर, यहां पे आपने लिखा सीरियल नंबर, यहां पे आपने लिखा नेम और यहां पे आपने लिख दिया एड्रेस। अब आप क्या करते हो, यहां पर एक डेटा बना रहे हो, यहां पे आपने लिख दिया वन, इसमें आपने लिख दिया अनिल, यहां पे आपने लिख दिया फैजाबाद, फिर आपने यहां पे आए, यहां पे लिखा टू, यहां पे लिखा रवि, यहां पे लिख दिया अयोध्या, ऐसे लिख दिया, कुछ भी लिख दिया, डेटा बना दिया हमने। अब ऑटो फिट का ऑप्शन समझिएगा। आपको स्क्रीन पर ऊपर टैब में देखिएगा, हम तो थे इंसर्ट मेनू में, इंसर्ट की जगह पे कहाँ आ गए हैं, डिजाइन टैब पे आ गए हैं। लेकिन हम डिजाइन टैब में नहीं, लेआउट टैब में आते हैं, टेबल के लेआउट टैब पे आते हैं। देखो दो लेआउट है, एक लेआउट ये है और एक ये लेआउट है। ये जो लेआउट हम लोग जो काम कर रहे हैं वो टेबल का है। ये देखिए लिखा हुआ टेबल टूल्स है, टेबल का लेआउट है। क्लिक करता हूं, आप यहां पे देखिए ऑटो फिट वाला ऑप्शन आ रहा है। चलिए मैं आपको करके भी दिखाता हूं। ऑटो फिट, देखो क्वेश्चन से क्वेश्चन बनता है, मैं क्वेश्चन का आंसर बताना चाहता हूं, आप इंतजार मत करो कि इसका आंसर क्या होगा, मैं सारे आंसर को वन बाय वन देने वाला हूं, आपको पूरा पूरा वर्ड पढ़ाने वाला हूं। आगे का क्वेश्चन भी अगर इस तरह से आए तो आप बता सकते हो। चलो देखो ऑटो फिट, यहां पे मैं गया और ऑटो फिट कंटेंट पहला ऑप्शन में थोड़ा जूम करके दिखाता हूं। ये देखिए पहला ऑप्शन लिखा हुआ है ऑटो फिट कंटेंट, पहला ऑप्शन है। ऑप्शन के अंदर ऑप्शन है, तीन तरह के ऑप्शन आपको मिल रहा है। ऑटो फिट, आपसे क्वेश्चन क्या आता है, आपसे पूछा गया है ऑटो फिट में कौन कौन से ऑप्शन होते हैं, तो आप बताइएगा। एक होता है ऑटो फिट कंटेंट, एक होता है ऑटो फिट विंडो और एक होता है फिक्स कॉलम विड्थ।
ये आपको ऑप्शन होते हैं। मैं अब तीनों को एक्सप्लेन कर देता हूं, आगे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप आंसर अभी से तैयार रहेंगे, ठीक है। Are you ready? Sure? Skip मत करना, नहीं तो ये तीनों के तीनों ऑप्शन आपके बेकार हो जाएंगे, इसका आंसर भी आपको बेकार हो जाएगा, आप क्या बताने वाले हो, ठीक है। तो ऑटो फिट कंटेंट का क्या मतलब हो गया, ये जितना मैटर लिखा हुआ है इसी के बेस पे वो क्या हो जाएगा, फिट हो जाएगा। ये देखिए, तो ये तो हो गई ऑटो फिट कंटेंट की कहानी। चलिए अगली, अगला जो कहानी है यहाँ पे देखिए auto fit window, according to window, जैसे विंडो होगा, पेज जितना बड़ा होगा उसके हिसाब से फिट हो जाएगी। ये देखिए, हालांकि जैसे था वैसे नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, ये ऑटो फिट हो गया। जैसे था वो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ठीक है, ये इस तरह से हो जाता है। अब नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं फिक्स्ड कॉलम विड्थ। इसका क्या मतलब है? एग्जाम्पल के रूप में जैसे मैं यहाँ पे रवि वाले पे आकर के कुछ लिखता चला जा रहा हूँ, लिखता चला जा रहा हूँ, लिखता चला जा रहा हूँ, तो कॉलम की चौड़ाई बढ़ती चली जा रही है। आप चाहते हो कि इतने ही कॉलम पे फिक्स हो जाए, जितना कॉलम यहाँ पे दिख रहा है इतने ही कॉलम में फिक्स हो जाए, कॉलम की चौड़ाई ना बढ़े, तो आपने कॉलम को फिक्स कर दिया। अब आप यहाँ से बढ़ाइए, जितना भी लिखेंगे ये नीचे आएगा लेकिन कॉलम नहीं बढ़ेगा। अंडरस्टैंड? तो इसको बोलते हैं ऑटो फिट। तो बहरहाल क्वेश्चन क्या पूछा गया था वो आओ हम ध्यान देते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया एक फीचर जो सामान्य स्पेलिंग त्रुटियों को स्वचालित रूप से सुधारती है उसे क्या कहते हैं? या तो सुधारता तो नहीं है ना, ये क्या करता है, फिट करता है। अब जब यह फिटिंग करता है तो ये बात आती है फिटिंग की। चलिए आगे चलते हैं। अगला ऑप्शन है ऑटो फॉर्मेट, यानी कि ऑटो फिट तो नहीं होगा, आंसर आपका ऑटो फिट नहीं होगा। दूसरे ऑप्शन पे चलते हैं, दूसरा ऑप्शन देखते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या कहता है, ऑटो फॉर्मेट। ये देखिए डिजाइन में गए, टेबल में ही है, डिजाइन में गए, ये देखिए यहाँ पे बहुत सारी डिजाइनें दी गई हैं, यानी ऑटो फॉर्मेट पहले से डिजाइन दी हुई है। आप यहाँ से जो भी फॉर्मेटिंग अप्लाई करेंगे वो फॉर्मेटिंग हमारी अप्लाई हो जाएगी। इसको बोलते हैं ऑटो फॉर्मेट। तो ये ऑप्शन भी नहीं है क्योंकि स्पेलिंग बोला है यहाँ पे, आंसर क्या बोला है, स्पेलिंग त्रुटियों के लिए, तो वो भी नहीं है। आंसर समझ में आ रहा है ना क्वेश्चन में जो बता रहा हूँ यहाँ पे। चलो अगले तरफ चलते हैं, यानी ना पहला है ना दूसरा है, दोनों ही टेबल के लिए थे। और स्पेलिंग के लिए कौन सा होगा अब देखते हैं, क्या ऑटो करेक्ट भी स्पेलिंग के लिए है या नहीं है, सही है या गलत है। अंडरस्टैंड, समझ में आ रही बात? चलो देखते हैं। मैंने यहां पर फिर से वर्ड में गया, ये पूरे का पूरा डेटा मैंने हटा दिया, पूरा का पूरा डेटा जैसे था मैंने यहाँ पे हटा दिया, पूरा का पूरा डेटा, ब्लैंक पेज हमने यहाँ पर रखा हुआ है। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, छोटा सा वर्ड लिखूंगा, मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको मैंने क्या लिख रहा हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा कॉमन, आपको स्पेलिंग सही लग रही है? हमें तो नहीं लग रही है। अगर आपको लग रही है तो आप मानो, बट मैं तो नहीं मानूंगा, ठीक है। अब हाँ हाँ जी हाँ, आप सही कह रहे हो, डबल एम होना चाहिए। तो यार मैं लगाऊंगा भी नहीं, मैं जैसे ही यहाँ पे स्पेस दूंगा ये अपने आप सही हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये सही नहीं हुआ, उसके पीछे क्या रीजन हो सकता है? देखो कॉमन नहीं सपोर्ट किया यहाँ पर। राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखो आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, लेकिन ये तो स्पेलिंग है, ग्रामर है, ठीक है। एक काम करता हूँ मैं इसी चीज़ को एक नई फाइल पे, क्योंकि मैंने इस पे बहुत सारे काम किए, एक नई फाइल लेता हूँ, वहाँ पे मैं लिख करके दिखाता हूँ आपको। फिर से लिखा कॉमन, सेम चीज़, अब स्पेस में देता हूँ, हो गया, कुछ नहीं किया। देखो उसमें मैंने जो काम किया था वो उससे आगे जा ही नहीं रहा था, क्योंकि मैंने कंट्रोल जेड किया हुआ था। तो आपको समझ में आया जी। अच्छा, इसी तरह से मैं कंपनी लिखना चाहता हूँ, देखता हूँ, मैंने पी गायब कर दिया, स्पेस देता हूँ, सही हो गया कंपनी। ये सब ऑटो करेक्ट है। आप कम्युनिकेशन लिखना चाहते हो, डबल एम होना चाहिए, जैसे स्पेस दिया डबल एम हो गया। यही सारे एग्जाम्पल आपके ऑटो करेक्ट ऑप्शन है, और यही तो बता रहा था, ये क्वेश्चन भी यही था, क्वेश्चन भी आपके यही दिए हुए थे। आपका क्वेश्चन जो था वो यही था कि एक फीचर्स जो सामान्य स्पेलिंग त्रुटियों को स्वचालित रूप से सुधारती है, मतलब ऐसा स्पेलिंग जो अपने आप सुधार दे, आपको राइट क्लिक करके जैसे अभी हम लोगों ने किया था वो नहीं करना पड़े, तो वो होती है ऑटो करेक्ट। इसमें आप यहां पर ये काम कर सकते हो। तो कुछ वर्ड्स ऑलरेडी पहले से फिक्स है जो कि हैं। अगर आप अपने हिसाब से भी कोई वर्ड्स क्रिएट करना चाहते हो या आप देखना चाहते हो तो उसके लिए भी आप कहां जा सकते हो, आपको फाइल में जाना पड़ेगा। फाइल ऑप्शन देखें, फाइल में जाइएगा आप, जब यहां पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑप्शन का, ऑप्शन में एक ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन का सबसे लास्ट ऑप्शन, जब इसमें जाएंगे तो आप यहां पे देखिए ये ऑप्शन हमारे पास यहां पे मौजूद है प्रूफिंग का। प्रूफिंग में जब आप जाएंगे तो ऊपर ही आपको दिख रहा है ऑटो करेक्ट ऑप्शन। अब आपसे समझ में आ रहा होगा अगला क्वेश्चन, ये ऑटो करेक्ट ऑप्शन का ऑप्शन मिलता कहां है, तो आप बताइएगा फाइल में, ऑप्शन में और प्रूफिंग नाम के ग्रुप में जाकर के आप इसका यूज कर सकते हो। ऑटो करेक्ट ऑप्शन क्या यूज कर सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो जितने वर्ड आपके हैं ना वो यहाँ पे नजर आ रहे होंगे। ये देखिए जैसे मैंने अभी सी लगाया था, सी से लेता हूं, ये देखिए कैफे लिखा है, कैरेक्टर की स्पेलिंग अगर मिस्टेक कर दे तो कैरेक्टर की स्पेलिंग सही हो जाएगी। इधर देखो मिस्टेक लिखा हुआ है, ये मिस्टेक्स है, ये आपका हो जाएगा। कांट लिखना चाहते हो, कांट अगर ऐसे लिखा है तो ये कांट ऐसे हो जाएगा। कैंडिडेट अगर आपने ऐसे लिखा हुआ है तो कैंडिडेट की स्पेलिंग सही ये हो जाएगी। इसको बोलते हैं ऑटो करेक्ट ऑप्शंस। अंडरस्टैंड? चलिए वेरी गुड, अगर आपको समझ में आ गई ये बात और अगर आपने सही बताया है तो उसके लिए बहुत बहुत वेरी गुड, ठीक है ना। तो बहरहाल ये मैंने आपको बताया यहाँ पर। तो कैसा लगा आपको ये क्वेश्चन? बहुत ही उम्दा क्वेश्चन था और इसके हर एक के आंसर मैंने बताया आपको कि कब कैसे आप कह सकते हो कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका आंसर क्या हो गया? सी, ऑटो करेक्ट ऑप्शन, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाता है। ऑटो फिट टेबल में यूज किया जाता है, ये क्वेश्चन याद रखिएगा। ऑटो फिट कितने तरीके से होते हैं वो मैंने आपको बताया। ऑटो फिट कंटेंट का क्या मतलब होता है वो मैंने बताया अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट। फिर मैंने बताया ऑटो विंडो का क्या मतलब है, टेबल को ऑटो विंडो के बराबर कर सकते हैं। फिर मैंने आपको एक चीज़ और बताई, ऑटो फिट कॉलम फिक्स्ड क्या क्या मतलब है वो भी मैंने एक्सप्लेन करके आपको बताया है। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और अब हमला हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कंट्रोल प्लस वाई कुंजी का उपयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? रीडू कमांड के लिए यूज किया जाता है, अंडू कमांड के लिए किया जाता है, पेस्ट कमांड के लिए किया जाता है, या फिर कॉपी के लिए किया जाता है। सर मैं आपको सारे एक ऑप्शन बताने वाला हूं, मैंने ठेका लिया है आपका, फिर से बोल रहा हूं, मैंने आपका ठेका लिया है कि आपको सही समझाऊंगा, रटाऊंगा नहीं। मैं रटाने के लिए नहीं आया हूं, ठीक है, मैं आपको समझाने के लिए आया हूं, ठीक है। तो चलिए पहले तो मैं नीचे से स्टार्ट करता हूं, कभी नीचे से कभी ऊपर से कभी क्या है, कैसे कैसे अकॉर्डिंग टू हम लोग यहां पे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बहरहाल कॉपी का मसला क्या होता है, जैसे आपने कोई वर्ड्स लिखे हुए हैं कुछ, जैसे मैंने यहां पर लिखा हुआ है computer is an electronic device. आप चाहते हो कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक वाला ऑप्शन है ये यहां से आकर के और डिवाइस के आगे भी लिख जाए, तो कंट्रोल सी से कॉपी होता है। शॉर्टकट की क्या होती है कॉपी करने की? कंट्रोल सी से कॉपी होता है, शॉर्टकट की याद रखिएगा। ये क्वेश्चन हो गया, तो कॉपी किया कंट्रोल सी से और यहां पे ला करके हमने पेस्ट मार दिया, कंट्रोल we से पेस्ट मार दिया। तो कंट्रोल we से क्या होता है? पेस्ट। दो ऑप्शन मैंने बताया, जो हम कॉपी किए होंगे उसी को हम दूसरी जगह रखना होगा तो पेस्ट कर देंगे। तो कंट्रोल सी से कॉपी होता है और कंट्रोल we से पेस्ट होता है। तो बहरहाल ये तो कॉपी और पेस्ट की बात हो गई, लेकिन तो कंट्रोल सी से कॉपी होता है, कंट्रोल we से पेस्ट होता है, मतलब सीधी सी बात है, ना कॉपी है और ना ही पेस्ट है।
अब अंडू का क्या मतलब है, अंडू का मतलब क्या है आप देखिए, अगर आप चाहते हो कि जैसे था वैसे हो जाए, मतलब इलेक्ट्रॉनिक यहां ना लिखा रहे, यहां नॉर्मली हो जाए, तो आप तो डिलीट कर सकते हो, बट डिलीट नहीं करना है, जैसे था वैसे हो जाए, तो मैंने यहां कंट्रोल जेड कर दिया, एक स्टेप पीछे चले गए। तो कंट्रोल जेड से क्या होता है, बैक जाने के लिए। और अगर फॉरवर्ड आना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस वाई प्रेस करेंगे तो वही चीज फिर से आ जाएगा। और आंसर भी यही है, रीडू कमांड के लिए कंट्रोल प्लस वाई का यूज किया जाता है। रीडू कमांड का क्या मतलब होता है, फॉरवर्ड। अगर आपने कंट्रोल जेड के द्वारा कोई भी, देखो मैंने इसीलिए पहले अंडू बताया, इसीलिए मैंने कॉपी बताया, कॉपी की शॉर्टकट की बताई, फिर मैंने पेस्ट बताया। पेस्ट का यूज क्या होता है, विदाउट कॉपी पेस्ट बेकार है, तो इसलिए पेस्ट बताया। मैंने कहा पहले नीचे से बताता हूं, फिर मैंने कहा अंडू बताता हूं, क्योंकि बिना अंडू किए रीडू हो ही नहीं सकता था। अंडू जब तक नहीं होगा तब तक रीडू नहीं होगा, और शॉर्टकट की कैसे पता चलेगी फिर। तो अंडू का काम क्या होता है, आप बैक ले जाना, और उसी को फॉरवर्ड करने का काम क्या होता है, रीडू का, उसी को वापस लाना होगा तो रीडू का, का यूज करेंगे, यानी कंट्रोल प्लस वाई का यूज करके ला सकते हैं। कंट्रोल प्लस जेड से हम बैक जा सकते हैं और कंट्रोल प्लस वाई से रीडू कर सकते हैं। तो ये होता है ऑप्शन। तो इसका राइट आंसर आपको पता चल गया है, पहला ऑप्शन इसका राइट है कि कंट्रोल प्लस वाई से क्या होता है, रीडू होता है। ओके भाई, आप लोग ये मत कहिएगा कि थोड़ा सा जल्दी जल्दी, अरे यार आपको आता है, मैं चाह रहा हूँ सारा का सारा ऑप्शन बताऊं। हो सकता है कभी कॉपी से क्वेश्चन पूछ ले, कॉपी की शॉर्टकट की नहीं मालूम, पेस्ट से क्वेश्चन पूछ ले, पेस्ट आपको शॉर्टकट की नहीं आती, अंडू से क्वेश्चन पूछ ले, अंडू का शॉर्टकट की नहीं आती, रीडू से क्वेश्चन पूछ ही रहा है उसकी शॉर्टकट की आपको नहीं आती, तो आपको ज़रूरत है। आपसे पूछ लो, पूछ ले कि रीडू का काम कैसे होता है, आप control plus Y control plus Y दबाते जा रहे हो, कंट्रोल प्लस वाई तब तक होगा ही नहीं जब तक आप अंडू का ऑप्शन यूज नहीं किए होगे। इसलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया है। आई थिंक आपको समझ में आया। चारों ऑप्शन बहुत ही सटीक तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर ए होगा, यानी वन रीडू ऑप्शन। अगला क्वेश्चन भी कुछ इसी तरह से यहां पे है। चयनित शब्द, सेलेक्टेड शब्द पर थीसर चेक चलाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, आपको बताना है इनकी शॉर्टकट की। अगर आप थीसर्स का यूज करते हो तो क्या शिफ्ट के साथ F3 का बटन दबाओगे, शिफ्ट के साथ F4 button चलाओगे, शिफ्ट के साथ F5 button use करोगे, या शिफ्ट के साथ F7 button का प्रयोग करोगे। तो चयनित शब्द का जो थीसर चेक करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है वो यहां पर सवाल आता है।
तो सीधी सी बात है, मैं आपको बता देता हूं यहां से कि किस चीज़ का यूज़ करना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। तो पहले मैं आपको शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज़ करके दिखाता हूं क्या होता है कुछ कि नहीं होता है। भाई करके देखो ना यार, अभी तो मेरे पास मौका है सीखने का, सीख लें, नहीं तो फिर मौका ही नहीं रहेगा तो कहां से सीख पाओगे। एग्जामिनेशन में थोड़ी थोड़ी कहेगा कि पहले चेक कर लो, यहां हम सीख सकते हैं। हमको यहां पे एक से कई क्वेश्चन के आंसर मिल रहे हैं। चलो देखते हैं। ये हमारे पास कुछ मैटर लिखा है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और मैं कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ F3 button दबा रहा हूं। एक बार दबाया, दो बार दबाया, तीन बार दबाया, चेंजिंग नजर आ रही है आपको बार बार। मैं शिफ्ट के साथ F3 button दबा रहा हूं, चेंजिंग नजर आ रही है, चेंजिंग कुछ हो रहा है। आप देखिए कभी कैपिटल हो रहा है, कभी स्मॉल हो रहा है, कभी सेंटेंस में हो रहा है, ये हो रहा है। और क्वेश्चन आपसे पूछा गया है चयनित शब्द पर थीसर चेक चलाने के लिए, थीसर्स चेक करना है। थीसर्स का मतलब होता है शब्द का पर्यायवाची शब्द। तो बहरहाल यहाँ पे तो पर्यायवाची शब्द पर कोई काम नहीं हो रहा है। तो बहरहाल इसका अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता कि कैपिटल के टेक्स्ट को स्मॉल में करना हो या स्मॉल टेक्स्ट को कैपिटल करना हो या आपको सेंटेंस में करना हो तो कौन सी शॉर्टकट की यूज करिएगा, शिफ्ट के साथ F3 का यूज करेंगे। ये उसका आंसर है। तो बहरहाल या फिर कहे साइकिल चेंज या चेंज केस ऑप्शन पूछे तब भी क्या है, शिफ्ट के साथ F3 का यूज करिएगा। तो बहरहाल F प्लस एफ थ्री तो कट गया, ठीक है। तो पहला आंसर तो गलत है भाई। शिफ्ट प्लस एफ फोर का क्या मतलब है, चलिए चेक कर लेते हैं, है भी या नहीं है। मैंने यहाँ कर्सर रखा है और शिफ्ट के साथ F4 दबा रहा हूँ, ठीक है, शिफ्ट के साथ F4 दबा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो आपने यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये सारे काम किए हुए था। तो शिफ्ट के साथ जब मैं F4 दबा रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा है, नथिंग, तो इसको छोड़ देते हैं। शिफ्ट के साथ F5 का क्या मतलब है, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, कर्सर मैं जहां जहां रखा था वहां वहां ये बैक जाता है, वो वो काम करता है, यानी ये भी ये काम नहीं कर रहा है। और मैं आप जब आता हूं शिफ्ट के साथ F7, थोड़ी ही देर पे आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड पे आपके सामने ऊपर एक पैनल खुल के आया जिसका नाम लिखा हुआ है थीसर्स, और जो भी वर्ड आप सर्च करना चाहते हो यहीं पे आप लिख दो, उसकी पर्यायवाची शब्द आ जाएगा। जैसे आपने लिखा फिल, और इंटर कर दिया, फिल से संबंधित ऑप्शन आ गया, ठीक है ना। प्लग करना, ब्लॉक करना, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत आ गई, थीसर्स की वजह से। तो थीसर्स की वजह से ये काम आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो थीसर्स की शॉर्टकट की क्या होगी आपको पता चल गया, शिफ्ट के साथ F7 button दबाइएगा, थीसर्स का यूज हो जाएगा। अंडरस्टैंड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक वर्ड डॉक्यूमेंट दूसरे वर्ड डॉक्यूमेंट में स्विच करने के लिए शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। एक वर्ड डॉक्यूमेंट है और दूसरा वर्ड डॉक्यूमेंट है, एक वर्ड डॉक्यूमेंट से दूसरे वर्ड डॉक्यूमेंट में मैं जाना चाहता हूं, उसके लिए इसमें कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? Control plus shift plus F two का यूज करें, या control plus shift plus F four का यूज करें, या control shift plus F six का यूज करें, या control shift plus F eight का यूज करें। सवाल तो ये है बॉस, आपको आंसर बताना है इसका क्या होगा। तो इसमें भी हम लोग सारी की का यूज करते हैं और उसके बाद बताते हैं आपको इसका राइट आंसर क्या होता है। चलिए देखते हैं। ये है हमारे पास टेक्स्ट, ठीक है, और मैं एक स्लाइड एक और पेज खोल लेता हूं क्योंकि क्वेश्चन भी कुछ इस तरह से है। एक नया पेज खोल लिया, मैं पुराने पेज पे यहाँ पे मौजूद हूं अभी। अब मैं यहाँ पे control plus shift plus F two दबा करके देखता हूं। Control plus shift plus F two दबाता हूं, control plus shift plus F two, कुछ हो रहा है? नथिंग, कुछ नहीं हो रहा है। हटा भी देता हूं, कुछ नहीं हो रहा है। अगला क्वेश्चन है control plus shift plus F four दबा के दिखाओ। आपने कहा control shift plus F four दबाता हूं, इससे भी आपको कुछ नजर नहीं आ रहा है। इसी तरह से मैं अब प्रेस करता हूं control plus shift plus F six press करता हूं और तब आप देखिएगा control shift F six, control plus shift plus F six. Question में क्या है, क्वेश्चन में क्या है आप देख सकते हैं, एक वर्ड डॉक्यूमेंट में से दूसरे वर्ड डॉक्यूमेंट को स्विच करना। चलिए देखते हैं। ऊपर देखिए टाइटल बार में क्या लिखा हुआ है, डॉक्यूमेंट थ्री, और मेरे पास एक और डॉक्यूमेंट खुला हुआ है डॉक्यूमेंट फोर। मैं यहां फोर पे मौजूद हूं और मैं control shift F four, control plus shift plus F seven यहां पर दबाता हूं तो कुछ नहीं हो रहा है। एफ सिक्स बटन दबाता हूं जो कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है, control plus F six button दबाता हूं, ये देखिए डॉक्यूमेंट थ्री हो गया, डॉक्यूमेंट फोर हो गया, डॉक्यूमेंट थ्री हो गया, डॉक्यूमेंट फोर हो गया, डॉक्यूमेंट थ्री हो गया, डॉक्यूमेंट फोर हो गया। ये देखो जूम करके दिखा रहा हूं मैं आपको, ये डॉक्यूमेंट थ्री हो गया, डॉक्यूमेंट फोर हो गया। क्या कर रहा था? कह रहा था एक विंडो से दूसरी विंडो पर जाना है, दूसरी वर्ड डॉक्यूमेंट की स्क्रीन पर जाना चाहता है तो कौन सी विंडो आप प्रेस करोगे? तो आपने बताया कंट्रोल शिफ्ट प्लस एफ सिक्स का बटन दबाइएगा, आप एक विंडो से दूसरे विंडो की तरफ चले जाएंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही उम्दा है आप लोगों के लिए, बड़ा धमाकेदार क्वेश्चन है। पूछा गया पैराग्राफ या लाइन को सेंटर में अलाइन करने की कौन सी शॉर्टकट की होती है। अब सवाल आता है कौन सी होती है। कंट्रोल शिफ्ट प्लस यू से तो अंडरलाइन होगा, करके दिखा देता हूं मैं आपको। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस, तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस यू दबाया मैंने, ये देखिए अंडरलाइन हो गया। तो ये तो सही नहीं है, हटा भी दिया मैंने उसी से। कंट्रोल सी से कॉपी होता है, ये आपको पता है। कंट्रोल सी से क्या होता है, कॉपी होता है, अभी मैंने बताया था। अब बात आती है कंट्रोल डी की, तो control shift plus control plus D की, कंट्रोल प्लस डी की। तो जैसे ही आप कंट्रोल प्लस डी दबाएंगे तो आपका डायलॉग बॉक्स ओपन होगा फॉन्ट का। क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कंट्रोल डी शॉर्टकट की का यूज कब करते हैं, तो आप बताइए कि फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए किया जाता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, क्योंकि हर जगह पे कंट्रोल डी का वर्क अलग अलग है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल प्लस डी का काम क्या है, वर्ड का जो फॉर्मेट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो फॉन्ट का फॉर्मेट है उसको ओपन करने का काम ये ओपन करता है। यानी फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स ओपन करना हो फॉन्ट का तो आप यहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं। तो बहरहाल हमें जो चाहिए वो आंसर ये भी नहीं है, हमारा आंसर क्या है वो है कंट्रोल प्लस ई करके देख लेते हैं यार, ठीक है। तो आप यहाँ से कंट्रोल प्लस ई करिए, कंट्रोल प्लस ई करिए, देखिए सेंटर में आ गया। कंट्रोल प्लस ई करने से सेंटर, कंट्रोल प्लस एल से लेफ्ट हो जाता है, कंट्रोल प्लस आर से राइट हो जाता है और कंट्रोल प्लस ई से सेंटर में आ जाता है। बीच के बीचों बीच में लाना हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, control plus shift plus L का यूज़ कर सकते हैं। अंडरस्टैंड। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास है बुलेट पॉइंट को जल्दी से इंसर्ट करने की किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। यानी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है बुलेट पॉइंट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस बी होती है, चलो मैं अभी इसका भी यूज कर लूंगा। Control plus shift plus L होती है, control plus shift plus T होती है या control plus shift plus E होती है। देखिए बहरहाल मैं control plus shift plus B यहाँ पे प्रेस करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी क्या हो गया, bold. Control plus shift plus B से क्या होता है, बोल्ड हो रहा है। अब मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ control plus shift plus T use करके देखता हूँ, control plus shift plus T कुछ नहीं होता है।
फिर यहाँ पे बात आती है control plus shift plus E, control plus E यहाँ पे जब आप लिख रहे हो तो ये सेंटर में आ रहा है। देखिए यहाँ पर मैंने इसको किया तो इस तरह से ई यहाँ पे कोई काम नहीं कर रहा है, सिर्फ ब्लिंक हो रहा है। यहाँ से ये चीज़ें आप यूज कर रहे हो। लास्ट का ऑप्शन क्या है, control plus shift plus L, ये प्रेस किया तो बहरहाल इसको मैं यहाँ से control plus shift plus E जो था वो कमेंट के लिए था, यहाँ पे आप यूज कर रहे हो control plus shift plus L, ये देखिए बुलेट लिस्ट रेडी हो जाती है। जब भी आप यहाँ पे इसका यूज़ करेंगे तब आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं इसका, ठीक है ना। तो control plus shift plus L आपका बुलेट लिस्ट है, यहाँ से रेडी हो जाती है। ये देखिए लिखते जाएंगे, बुलेट लिस्ट आपकी यहाँ पर रेडी हो जाएगी, ठीक है। तो बहरहाल यहाँ पे हमने ये जो लगाया है वो यहाँ पे है। तो बहरहाल यह आपका ऑप्शन हो गया। यहाँ पर शॉर्टकट की क्या है, control plus shift plus L की मदद से हम बुलेट लिस्ट को तैयार कर सकते हैं। बुलेट लिस्ट को अगर हमको तैयार करना होगा तो control plus shift plus L का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो बहरहाल ये हमारे पास यह आंसर आ जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग यहाँ से अगला देखते हैं। अगला क्या ऑप्शन है, अगला ऑप्शन है किसी दस्तावेज में पृष्ठ के शीर्ष को क्या कहा जाता है। पेज के सबसे ऊपर हिस्से को क्या कहा जाता है, हेडर कहते हैं, टैब कहते हैं, टैब स्टॉप कहते हैं, या इसमें से कुछ नहीं कहा जाता है। चलिए देखते हैं क्या कहते हैं। किसी दस्तावेज में पृष्ठ के ऊपर को क्या कहा जाता है। तो ये देखिए हमारे पास, ये हमारे पास पेज है, ठीक है, और जो भी आप यहाँ पे लिखते हैं वो है हमारे पास मैटर। अब इसके ऊपर का जो हिस्सा जो व्हाइट आपको दिख रहा है इसको क्या कहते हैं। तो बहरहाल मैं इंसर्ट में जाता हूं यहां पर, और यहां पे एक ऑप्शन मिलता है हेडर ऑप्शन, इस पर क्लिक करता हूं। और जैसे ही क्लिक करता हूं थोड़ी देर बाद थोड़ी चीज़ें ओपन होंगी। यहां पे मैंने लिखा हुआ है पेज, इस पे जैसे ही क्लिक करता हूं ये देखिए यहां पे आ रहा है, ऊपर कुछ आ रहा है ना, इसी को बोलते हैं हेडर। क्या बोलते हैं, हेडर, जो कि स्क्रीन के सबसे ऊपर यानी कि जो वाइट स्पेस होता है उस पर जो लिखा होता है उसको बोलते हैं हेडर। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, हेडर, ठीक है। टैब का क्या मतलब होता है वो भी बता दूं मैं। जैसे हम यहां से अपने कीबोर्ड से टैब दबाते हैं तो ये क्या होता है, इतना स्पेस 0.5 इंच टैब यहां पे यूज होता है। चलिए आगे बताते हैं। टैब स्टॉप मतलब यहां पे जाकर के रुक जाता है आपका, ठीक है, वही चीज है। अब थोड़ा सा मैं और बात कर लेता हूं यहां से आपसे। हेडर एंड फुटर से एक क्वेश्चन और आता है, ये बताइए कि हेडर एंड फुटर के जो ऊपर की जो साइज आपने यहां पर दिखाई, जहां पे वो लिख करके आ रहा है, ये चीज जो भी आप यहां लिखेंगे, ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट कितना होता है, तो 0.5 इंच गैप होता है। 0.5 इंच का जो गैप होता है उसमें ये लिखा जाता है, ठीक है। तो वैसे तो मार्जिन एक इंच की है, लेकिन बीचों बीच में आ रहा है, इसका मतलब क्या है, 0.5 इंच पर ये लिखा होता है। तो बाय डिफॉल्ट हेडर की साइज जो होती है वो 0.5 इंच होती है। टैब की भी साइज जो होती है वो 0.5 इंच ही होती है। हेडर की भी साइज 0.5 इंच होती है और टैब की भी साइज जो होती है वो भी 0.5 इंच होती है। तो आपको आंसर पता चल गया। किसी भी दस्तावेज में पृष्ठ के सबसे ऊपरी हिस्से को क्या कहते हैं, हेडर कहते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, एमएस वर्ड 2003 का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? यार आप 16 पढ़ रहे हो और 16 में क्या होता है, डॉट डी ओ सी एक्स होता है। और आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, 2003 में क्या होता है। जब आप फाइल सेव करते हैं तो उस समय ये एक्सटेंशन आपको नजर आते हैं। ये देखिए, कंट्रोल एस करता हूं मैं, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। कंट्रोल एस करता हूँ, लोकेशन कोई भी ले लेता हूँ, कोई भी फाइल को लोकेशन जैसे ही लेता हूँ तो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ना, ये देखिए, ये एक्सटेंशन है, ये देखिए लिख रहा है ना। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में तो आपको डी ओ सी एक्स, 19 में भी डी ओ सी एक्स, 7 में भी डी ओ सी एक्स, लेकिन लोअर वर्जन 2007 3 में आपको क्या मिलता है, D O C, dot D O C आपका यहाँ पर मिलता है। तो ये इसका एक्सटेंशन होता है। बहुत से लोग समझते होंगे एक्सटेंशन क्या चीज़ होती है। जैसे आप किसी गाने को सुनते हो तो उसको आप ऑडियो बोलते हो, और कभी-कभी ऑडियो की जगह बोलते हो एम पी थ्री सॉन्ग हम सुन रहे हैं। एम पी थ्री का मतलब होता है ऑडियो सॉन्ग, और एम पी थ्री जो होता है वो एक्सटेंशन होता है। जैसे आप कहते हो कि वीडियो की फाइल को बोलते हैं डॉट एम पी फोर, और जो एम पी फोर फाइल होती है डॉट एम पी फोर फाइल, वहाँ पे आप यूज़ करते हो, ठीक है, वो चीज़ें। फिर तीसरा होता है ये जो आप यूज़ करते हो, यानी कि जैसे, या फिर आप ऐसे भी ले सकते हो, अगर आपका नाम अजीत गुप्ता है तो गुप्ता आपका एक्सटेंशन है, अगर आपका नाम अजीत पांडे है तो आपका नाम पांडे जो है वो आपका एक्सटेंशन है। इस तरह से होता है। तो पहला आंसर तो इसमें सही है। दूसरा जो आंसर है वो 2003 में पीपीटी होता है पावर पॉइंट का। तीसरा जो आपको दिया गया है एच टी एम एल, ये तो होता है आपका हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी कि एच टी एम एल लैंग्वेज का एक्सटेंशन होता है। एक्स एल एस होता है लेकिन एक्स एल एस सी नहीं होता है, एक्स एल एस होता है एक्सेल का, एक्स एल एस सी गलत है यहाँ पर। तो आपका आंसर क्या है, सी, सॉरी ए, जिसका नंबर नाम है डॉट डी ओ सी। अंडरस्टैंड। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है वो देखते हैं।
का उपयोग किसी दस्तावेज को स्क्रीन पर ऊपर और नीचे या बाएं और दाएं ले जाने के लिए किया जाता है। आपको बताना है इनमें से जो ऑप्शन दिया गया है। टाइटल बार का उपयोग किसी दस्तावेज को स्क्रीन पर ऊपर और नीचे ले जाने के लिए किया जाता है, अगर हाँ तो यस कर दीजिएगा। स्टेटस बार का उपयोग किसी दस्तावेज को स्क्रीन पर ऊपर या नीचे या बाएं और दाएं ले, ले जाने के लिए होता है, अब ये आप बताएं। फार्मूला बार का उपयोग किसी दस्तावेज को स्क्रीन पर ऊपर और नीचे या बाएं और दाएं, ये तो बहरहाल एक्सेल से क्वेश्चन है फार्मूला बार, ठीक है। और चौथा ऑप्शन आता है स्क्रॉल बार। स्क्रॉल बार की मदद से हम क्या कर सकते हैं, पेज को अप एंड डाउन, लेफ्ट और राइट ये कर सकते हैं। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है। तो बहरहाल मैं टाइटल बार पहले देखता हूँ। ये है हमारे पास टाइटल बार। अब टाइटल बार पे आप ये काम नहीं कर सकते हैं तो ये तो गलत होगा। फिर अगला ऑप्शन है आपका स्टेटस बार। स्टेटस बार पे हमारे पेज का स्टेटस केवल दिखाता है कि पेज का स्टेटस क्या है, यहां से भी आप आगे बढ़ा नहीं सकते हैं। फिर आता है फॉर्मूला बार, तो मैंने बताया ये एक्सेल का है। स्क्रॉल बार, अब ये देखिए आप यहाँ से आपका स्क्रॉलर है मेरे बगल, जस्ट बगल आप देख सकते हो। मैं जूम भी कर देता हूँ यहाँ से, ये देखिए जूम ही मैंने किया तो लेफ्ट और राइट, ये स्क्रॉल, ये स्क्रॉलर, पेज को अप एंड डाउन, ये स्क्रॉल, ये स्क्रॉलर। तो आई थिंक आपको आंसर मिल गया होगा। आपका इसका राइट आंसर क्या है, स्क्रॉल बार। तो आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से और भी धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।